पिछले वीडियो में हमने अपने sprites में Voice Over डालना सीखा।
रोबोट, ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Kiran.
तो इस वीडियो में इसी इफ़ेक्ट को ज़्यादा रियलिस्टिक बनाने के लिए हम सीखते हैं कि कैसे जब हमारे sprites बोल रहे हों, characters बोल रहे हों, तो उनका जो लिप्स हैं वो थोड़े मूव करें ताकि ऐसा लगे कि वो वाकई में बोल रहे हैं। तो जब हम लिप सिंकिंग की बात करते हैं तो हम चाहते हैं कि जो हम जब हम ध्वनि प्रोड्यूस करते हैं अपने मुंह से तो हमारे जो लिप्स हैं वो स्पेसिफिक कुछ शेप्स लेते हैं। जैसे कि अगर हम ओ साउंड करते हैं तो हमारे हमारा जो मुंह है वो इस किस्म से बन जाता है, ऊ में ऐसा बन जाता है, यू में ऐसा बन जाता है। तो इस तरीके से हमारा लिप हमारे जो लिप्स हैं वो मूव करते हैं। तो एनिमेशन बनाते वक्त हम क्या कोशिश करते हैं कि जो भी साउंड बोली जा रही है, जो भी शब्द बोले जा रहे हैं, उन उनसे जो ध्वनि निकलती है उनको हम मैप करने की कोशिश करते हैं इन लिप्स की शेप से। तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड करने के बदले हम इसको सरल रखते हैं और मान लिया जाए हम इसमें बस तीन आकृतियाँ रखते हैं, एक जैसे जब मुंह खुला हुआ है, एक जब मुंह बंद है और एक जब मुंह थोड़ा सा खुला हुआ है। तो इन तीनों को यूज़ करके हम जो है अधिकतर ध्वनि जो है उनसे मैप कर पाएंगे। तो अगर अब हम वापस Scratch में चलते हैं तो Scratch में हमारी जो कैरेक्टर है किरण, वो उसका फर्स्ट डायलॉग है।
रोबोट, ये कहाँ आ गए हम?
तो हम चाहते हैं कि जब किरण ये बोले तो उसके जो लिप्स हैं वो मूव करें। तो लिप्स मूव कराने के लिए हमें क्या करना पड़ता है कि किसी भी स्प्राइट या कैरेक्टर की कॉस्ट्यूम्स को बदलना पड़ता है। तो सबसे पहले तो हम जाके देखते हैं कि किरण की अपनी कॉस्ट्यूम्स हैं कौन-कौन सी। तो हमारे पास एक ये कॉस्ट्यूम है किरण ए, जिसमें मुंह इसके सम से पूरा बंद है। फिर ये कॉस्ट्यूम है बी, जिसमें जो हमने देखा था ओ की आकृति की साउंड थी इस तरीके से, ये हमारे पास यहाँ पे ऑलरेडी है। और वैसे ही हमारे पास एक सी भी है जिसमें मुंह बंद सा है, आंखें बंद है, तो ये एक और ध्वनि को दर्शाने के काम आ जाएगी। और इसके आगे की जो तीन इमेजेस हैं वो ध्वनि से नहीं रिलेटेड हैं, तो वो हमारे काम की अभी इस संदर्भ में नहीं है। तो हम केवल किरण ए, किरण बी और किरण सी जो हैं ये तीन कॉस्ट्यूम यूज़ करके देखते हैं। तो हम कह रहे हैं कि हम निर्देश ये देना चाहते हैं कि जो ये कॉस्ट्यूम्स हैं ये बदलें ताकि जो किरण के लिप्स हैं वो मूव करें। तो कॉस्ट्यूम बदलने के लिए हमने एक पहले वीडियो में देखा था कि हम लुक्स में जाते हैं और हम ये स्विच कॉस्ट्यूम कमांड जो है ये यूज़ करते हैं। तो हम कहना क्या चाहते हैं कि जब ग्रीन फ्लैग क्लिक हो तो सबसे पहले तो कॉस्ट ये वाली जो कॉस्ट्यूम है जिसमें किरण का नेचुरल पोज है ये हो। उसके बाद हम कह रहे हैं कि ये पोज बदले, तो हम फिर से स्विच किरण बी में जाते हैं, इसको हम कह देते हैं किरण बी बी, और फिर एक बार और डुप्लीकेट टू किरण सी।
तो अब हम इन तीनों को यूज़ करके हम इसको कोशिश करेंगे सिंक करने की, जो जिससे जो बात किरण कह रही है उससे। तो हम, हमने यहाँ कमांड में हम देख रहे हैं कि हमने यहाँ पहले 0.5 सेकंड्स की वेट डाली थी। तो इन दोनों को सिंक कराने के लिए सबसे पहले तो मैं यहाँ जाके एक वेट डाल देता हूँ 0.5 सेकंड्स की। फिर मैं चाहता हूँ कि जो है कॉस्ट्यूम बदले और किरण की कॉस्ट्यूम बी हो जाए, और फिर मे बी एक और छोटी सी वेट आए, maybe not 0.5 but 0.2 seconds की, और फिर इसको भी एक बार डुप्लीकेट किया यहाँ। तो हम, मैं, हम चाहते ये हैं कि इस तरीके से जो है कॉस्ट्यूम वो बदले, और मे बी फिर से आ, तो अगर मैं इनको यहाँ डाल दूँ और अभी ये चला के देखूँ तो हमारी कॉस्ट्यूम इस तरीके से बदल रही है।
रोबोट ये कहाँ आ गए हम?
I
तो ये थोड़ा बदला पर बहुत कम बदला। तो हम चाहते क्या हैं कि ये जो अंदर चल रहा था इसको हम एक बार रिपीट करा देते हैं। तो माई मान लो हम इसको ट्वाइस रिपीट करके देखते हैं।
रोबोट ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Karen.
ये भी थोड़ा सा हमें थोड़ा सा और ऐड करना है। तो मेरे को लगता है कि अगर हम ये ट्राई करें,
रोबोट ये कहाँ आ गए हम?
हाँ By and large ये ठीक ठाक लग रहा है।
I don't know Karen.
ऐसा लग रहा है कि जैसे जब जो किरण कह रही है उससे उसके लिप्स जो हैं वो मिल रहे हैं।
रोबोट ये कहाँ आ गए हम?
I
तो अब किरण ने अपना अपनी बात कह दी। तो अगर हम अब रोबोट के पास जा रहे हैं तो रोबोट कह रहा है कि I don't know किरण। तो हमें करना वही है, हमें फिर केवल यही कहना है कि जब रोबोट ये कहे I don't know किरण तो उसके आवाज, उसके जो लिप्स हैं वो भी थोड़ा मूव करें। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, फिर से रोबोट की कॉस्ट्यूम चेक करते हैं कि रोबोट की कॉस्ट्यूम में हमारे पास क्या है। तो हमारे पास एक ये पोज़ है, एक फिर इस तरीके का पोज़ है, और ये तो ये तो हमारे किसी काम का नहीं अभी इस संदर्भ में। इसमें भी प्रॉब्लम क्या है कि इन दो पोज़ में जो उसके लिप्स हैं उसका कोई एक्सप्रेशन बदल नहीं रहा। तो अगर ऐसा है कि किसी स्प्राइट में उसके लिप्स का या उसके मुंह की आकृति नहीं बदल रही है तो फिर हमारे को खुद क्रिएट करनी पड़ेगी। तो हम उसके लिए क्या कर सकते हैं कि हम ये जा रहे हैं, हमारे पास एक है, जैसे मान लो हम इसको कह देते हैं कि ये है जैसे जो मुंह खुला हुआ है, तो ये ये वाली ध्वनियाँ जो हैं ये कवर्ड है हमारे पास। पर अब हमारे को एक और रोबोट का एक और वो कॉस्ट्यूम बनानी है जिसमें कि जो लिप्स हैं या मुंह जो है वो बंद है। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि हम यहाँ जाते हैं, राइट क्लिक करके इसको डुप्लीकेट करते हैं, और यहाँ जाके हम चाहते हैं कि इसके ये मुंह हम बंद जो है ये पोज दिखाएं। तो इसके लिए अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो हो सकता है आपने कभी पावर पॉइंट में या कभी क्लिप आर्ट्स में देखा हो कि क्लिप आर्ट में आप जाके क्लिप आर्ट को अनग्रुप कर सकते हो। तो अगर मैं इसको अनग्रुप कर देता हूँ तो ये एनिमेशन अलग-अलग जो है आकृतियों से बनाई गई थी, जैसे ये एक ट्रायंगल था, ये एक ऑलमोस्ट स्क्वायर था, ये एक रेक्टेंगल था। तो जब मैं इसको अनग्रुप करता हूँ तो मेरे को ये ऑप्शन देता है कि मैं केवल कोई एक चीज़ सिलेक्ट करूँ, जैसे यहाँ इसका मुंह, और मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। तो मैंने इसका मुंह डिलीट कर दिया। अब मैं यहाँ पर एक नई आकृति बनाना चाहता हूँ जिसमें ऐसा दिखाना चाहता हूँ कि जो मुंह था वो रोबोट का मुंह बंद था। तो उसके लिए मैं ये लाइन सेलेक्ट करता हूँ और मैं लाइन थोड़ी सी बड़ी कर देता हूँ फोर की, और फिर मैं यहाँ पर एक आकृति बना देता हूँ। केवल मैं लाइंस ड्रॉ कर रहा हूँ इसके मुंह के अराउंड, क्योंकि मैं, मैं ऐसा दिखाना चाहता था कि जैसे कि इसका मुंह अभी बंद है। तो ये एक्सप्रेशन के लिए मैं ये एक्सप्रेशन जो है ये ला देता हूँ और इसको हम ठीक है, रोबोट ए, तो इसको ऐसे कर देते हैं, रोबोट वन है हमारा ये, ये रोबोट टू है और ये अभी हम अभी यूज़ नहीं कर रहे, पर ये रोबोट थ्री है। आम, तो अगर अब मैं वापस कोड में जाता हूँ तो मैं फिर वही इसकी लिप्स इनसे सिंक करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो रोबोट बोलना शुरू करता है जब उसको ये मैसेज मिलता है when I receive Kiran one. तो मैं कंट्रोल में जाके, सॉरी इवेंट्स में जाके सबसे पहले तो यही बात कहता हूँ कि when I receive Kiran one, फिर यहाँ भी 0.5 सेकेंड्स की वेट है तो मैं कंट्रोल में जाके एक 0.5 सेकेंड्स की वेट डाल देता हूँ और फिर ये कह रहा है I don't know किरण, और हम उसको मैच कराने की कोशिश करते हैं कॉस्ट्यूम बदल के। तो हम लुक्स में जाते हैं और ये स्विच कॉस्ट्यूम पर आते हैं और इसको ही डुप्लीकेट कर लिया, मे बी एक बार और डुप्लीकेट कर लिया। तो हमारे पास एक है रोबोट वन, फिर एक है रोबोट टू, फिर एक है रोबोट वन फिर से। और फिर कोशिश करते हैं एक और इसके बीच में थोड़ी वेट ट्राई करते हैं कि अगर हम इसके बीच में एक ज़ीरो पॉइंट टू सेकेंड की वेट डाल देते हैं और इन सब में डाल देते हैं और मान लो इसको हम रिपीट करा देते हैं मे बी ट्राई करने के लिए थ्री टाइम्स। तो अब हम देखते हैं क्या होता है।
रोबोट, ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Karen.
तो पता करो।
हम्म, तो ठीक ठाक लग रहा है कि, और आप इसको जितना अच्छा कराना चाहो उस उतनी कॉस्ट्यूम्स को और ऐड करके इन आकृतियों से मैप कराते हुए कि मुंह कौन सी ध्वनि में किस किस्म की जो शेप ले लेता है, आप ज़्यादा कॉस्ट्यूम अगर बनाओगे तो वो और ज़्यादा रियलिस्टिक लगेगा।
Okay.
पर lips sync का एक अ, सरल तरीका ये है।
रोबोट, ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Karen.
तो पता करो।
Okay.
तो वैसे ही अब अगर हम वापस जा रहे हैं किरण में और हम कह रहे हैं कि फिर वो बोल रही थी जब when robot one receive था तो हम इसी को दोबारा कुछ कॉम्बिनेशन में ट्राई कर सकते हैं। तो मैं फिर से जा रहा हूँ इवेंट्स में और मैं कहता हूँ नेक्स्ट टाइम किरण बोलना शुरू कर रही है जब उसको रोबोट वन मैसेज मिलता है और पहले वही वो एक ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड्स की वेट है और फिर मान लो मैं यही जो था इसको डुप्लीकेट करके यहाँ लगा देता हूँ। तो अब अगर मैं कह रहा हूँ तो टेस्ट करके देखते हैं।
रोबोट ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Kiran.
तो पता करो।
Okay. Let.
ठीक है, इसमें एक आई थिंक अगर हम एक इसको कम कर दें तो शायद ये ज़्यादा बेटर लगेगा।
रोबोट ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Kiran.
तो पता करो।
Okay.
Much better.
Let.
और अगर अब मैं वापस रोबोट में जा रहा हूँ तो वहाँ पर भी हमें फिर यही करना है कि जब उसको ये अपना सेकंड मैसेज मिलता है when I receive Kiran two, फिर वही 0.5 सेकेंड्स की वेट, और हम कह रहे हैं कि okay let me find out इसका, तो मे बी यहाँ जो था इसको डुप्लीकेट करके मैं यहाँ लाता हूँ और इसको okay let me find out try करते हैं।
रोबोट ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Kiran.
तो पता करो।
Okay. Let me find out.
तो ये थोड़ा I think maybe five times है और इसको हम रोबोट वन और रोबोट टू उल्टा कर लेते हैं और फिर कह देते हैं कि जब एंड करे तो रोबोट वन पे ही एंड करे। देखें।
रोबोट ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Kiran.
तो पता करो।
Okay. Let me find out.
हम्म तो जैसा मैंने कहा कि यही कॉस्ट्यूम बदल के और इनकी वेट जो है वो सिंक्रोनाइज करते हुए आप जो है इसको बहुत रियलिस्टिक इफ़ेक्ट डाल सकते हो। तो यहाँ पर हम एक लास्ट इफ़ेक्ट और सीख लेते हैं कि अगर हम यहाँ पे जो रोबोट की जो आवाज़ थी वो रोबोटिक साउंड नहीं कर रही थी,
I don't know Kiran.
तो पता करो।
तो इसको हम थोड़ा सा रोबोटिक साउंड कराने के लिए क्या कर सकते हैं कि अगर हम ये टेक्स्ट टू स्पीच में जा रहे हैं तो हमारे पास यहाँ पर एक और है सेट वॉइस टू। तो हम इसमें अलग-अलग थोड़े से इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे इसमें हम मान लो स्क्वीक का इफ़ेक्ट डाल देते हैं और तब अगर रोबोट स्क्वीकिंग वॉइस में बोलता है तो ये ऐसा साउंड करेगा।
I don't know Kiran.
तो पता करो।
हाँ, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा कार्टूनी लग रहा है, तो हम यहाँ पे ये इफ़ेक्ट जो है दोनों में ये डाल सकते हैं कि सेट वॉइस टू स्क्वीक और तब बोलें।
रोबोट ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Kiran.
तो पता करो।
Okay. Let me find out.
तो इस तरीके से आप अपनी वॉइस रिकॉर्ड करके उसमें इफ़ेक्ट्स डालकर या इंटरनेट से कहीं डाउनलोड करके या ये टेक्स्ट टू स्पीच यूज़ करके और उसमें फिर अलग-अलग इफ़ेक्ट्स डाल के जो है आप अपने characters को Voice Over डाल सकते हो और फिर कॉस्ट्यूम्स बदल कर और उनका lips sync कराकर आप वो Voice Over का इफ़ेक्ट जो है वो और ज़्यादा रियलिस्टिक कर सकते हो, जहाँ आपके characters में जो उनका लिप्स हैं वो मूव करें जब वो बोलें, तो अब ऐसा लगता है कि एनीमेशन और ज़्यादा रियलिस्टिक हो गई है।